तो आज मैं आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा Jurassic Park, Jurassic World सारी movies के Box Office Collection के बारे में कि इस सीरीज में से सबसे ज्यादा Box Office Collection कौन सी मूवी ने करके दिखाया है। तो ये फ्रेंचाइजी बहुत बड़ी फ्रेंचाइजी है। अगर इसको मैं movies के तौर पर भी देखूं या फिर Box Office Collection तौर पर भी देखूं तो ये काफी बड़ी फ्रेंचाइजी है। जैसे कि अभी फिलहाल Jurassic World Dominion आने ही वाली है दस जून को, और कहीं कहीं जगहों पर ये मूवी अभी फिलहाल रिलीज हो चुकी है और इसको अभी तक अठासी परसेंट का रोटन टोमेटो पे स्कोर मिला है। काफी अच्छी मूवी होने वाली है ऐसा लग रहा है मुझे। तो पहले मैं सीरीज वाइज बताऊंगा आपको कलेक्शन, फिर बाद में बताऊंगा कि कौन सी मूवी ने सबसे ज्यादा Box Office Collection किया है नंबर वाइज। तो फिलहाल अभी बात करते हैं Jurassic Park की सीरीज की। तो इस सीरीज में तीन movies रिलीज हुई थी। पहली थी Jurassic Park जो कि आई थी ग्यारह जून 1993 को, और इसको डायरेक्ट स्टीफन स्पीलबर्ग ने किया था और इसने box office collection North America में 404 मिलियन का किया था। तो वर्ल्ड वाइड कलेक्शन इसका 1.1 बिलियन का है। काफी अच्छा Box Office Collection, और इसका जो बजट था वो सिर्फ 63 मिलियन का था। तो आप इससे अंदाजा लगा ही सकते हो कि कितनी बड़ी ब्लॉकबस्टर है। और उस टाइम पे वन बिलियन करके दिखाना नॉट एन इजी टास्क। तो बाद में इसका सीक्वल आया Jurassic Park the Lost World. देखो ये मूवी आई थी मई 23 1997 को, और ये मूवी कुछ खास नहीं थी। खैर इसको भी डायरेक्ट स्टीफन स्पीलबर्ग ने ही किया था। और बात करें इसके नॉर्थ अमेरिका के कलेक्शन की, तो इसका नॉर्थ अमेरिका का कलेक्शन 229 मिलियन का था और वर्ल्ड वाइड 618 मिलियन का था। बजट 73 मिलियन का था। इसका एक और सीक्वल आया था Jurassic Park 3 नाम से, और ये आई थी जुलाई 18 2001 में, और इसका जो अमेरिका का नॉर्थ अमेरिका का कलेक्शन था वो 181 मिलियन का था और वर्ल्ड वाइड इसने 368 मिलियन का ही Box office Collection किया था, बहुत ही कम। और अगर कंपेयर करें बजट की, तो बजट दोनों प्रीवियस मूवी से ज्यादा 93 मिलियन का है। देखो ये मूवी पर्सनली मुझे भी कुछ ज्यादा पसंद नहीं आई थी क्योंकि ये मूवी काफी छोटी बनाई गई थी और इसके अंदर कुछ भी एक्सप्लोर ढंग से नहीं किया गया था। अब फिर इसके बाद आती है Jurassic World, और ये मूवी फोर्थ इंस्टॉलमेंट थी Jurassic Park के फ्रेंचाइजी की और फर्स्ट मूवी Jurassic World के ट्रिलॉजी की। तो ये मूवी जो Jurassic Park हुआ था उसके 22 साल के बाद की कहानी है। अब बात करें इसके डायरेक्टर की, इनके डायरेक्टर थे कॉलिन ट्रेवोरो। मूवी आई थी 2015 में जून 12 को, और इसका जो Box Office Collection था नॉर्थ अमेरिका का वो 653 मिलियन का था और वर्ल्ड वाइड इसने 1.671 बिलियन का Box Office Collection किया था। जबरदस्त ब्लॉकबस्टर, और इसका बजट सिर्फ 150 मिलियन था। फिर बात करें इसके सीक्वल की, यानी कि Jurassic World Fallen Kingdom की, तो ये आई थी जून 22 2018 को, और इसका जो नॉर्थ अमेरिका का कलेक्शन था वो 417 मिलियन का था और वर्ल्ड वाइड इसने 1.310 बिलियन का Box Office Collection किया था। देखो ये मूवी थोड़ी सी खराब थी, पर इतनी भी खराब नहीं थी कि इसको देखा ना जा सके। बाकी कंपेयर करें Jurassic World 3 से और लॉस्ट वर्ल्ड से, तो ये काफी अच्छी बनाई गई थी as compare to both films. और इसका जो बजट था वो 170 मिलियन का था। इसका जो सीक्वल अभी 10 जून को आने वाला है Jurassic World Dominion, तो देखो ये मूवी तो अभी 10 जून को ही रिलीज होने वाली है और इसका जो बजट है वो 165 मिलियन का है और अभी तक इसने Box office Collection 55 मिलियन का ही किया है। देखो ये मूवी तो फिलहाल कहीं पे भी फुल फ्लेश रिलीज नहीं हुई है, कुछ ही कंट्रीज है जिनके अंदर इसको रिलीज किया गया है। पूरी तरीके से 10 जून को रिलीज होने वाली है और ये काफी अच्छा Box office Collection करके दिखाने वाली, मुझे तो ऐसा लगता है। तो अगर मैं इनको नंबर वाइज करूं तो फर्स्ट पे आती है Jurassic World जिसका Box office Collection 1.67 बिलियन का है और सेकंड पे आती है Jurassic World Fallen Kingdom जिसका Box office Collection 1.310 बिलियन का है। तो थर्ड पे आती है Jurassic Park जिसका Box office Collection 1.1 बिलियन का है। फोर्थ पे आती है द लॉस्ट वर्ल्ड जिसका Box office Collection 618 मिलियन का था और फिफ्थ पे आती है Jurassic Park जिसका Box office Collection 368 मिलियन का था। तो सिक्स पे फिलहाल अभी आती है Jurassic World Dominion जिसका Box office Collection अभी तक 55 मिलियन तक है। देखते हैं, इंटरेस्टिंग ये होगा कि ये Jurassic World का Box office Collection world wide तोड़ पाती है कि नहीं। तो अगर मैं सारी movies के बजट को ऐड करूं तो इसका पूरा बजट हो जाता है 714 मिलियन का। मैं सारी movies के वर्ल्ड वाइड Box office को ऐड करूं तो ये हो जाता है 5.124 बिलियन का, मतलब काफी ज्यादा। तो मैं तो चाहूंगा कि इसके सीक्वल्स आए क्योंकि ऐसी movies काफी कम बनती हैं जिनको थिएटर में एक्सपीरियंस करना बनता ही है। तो आपने इन सारी movies में से कौन कौन सी movies देखी हैं, अगर देखी हैं तो आपको कौन सी movies सबसे ज्यादा पसंद आई है कमेंट में बताना। और अगर आपको Box office से रिलेटेड वीडियोस चाहिए तो आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हो क्योंकि मैं यहाँ पर ऐसे ही Box office से रिलेटेड कंटेंट को लेके आता हूँ। तो अगर आपका भी कोई सजेशन है तो कमेंट में जरूर बताना, मैं उसके ऊपर जरूर वीडियो बनाऊंगा। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।